हेलो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन है कि द पॉइंट ए, इस पॉइंट की बात कर रहा है जो पॉइंट ए यहाँ पे दी moves with uniform speed along the circumference of a circle, radius दिया गया आपको ये वाला radius point three six metre and covers the thirty degree angle in point one second. ये इतनी इंफॉर्मेशन है। The perpendicular projection of P, इस, इस पी का ये परपेंडिकुलर प्रोजेक्शन है फ्रॉम ए, ए से परपेंडिकुलर प्रोजेक्शन पी दिया गया है। The restoration force per unit mass when P touches M, ये जो पी पॉइंट है घूमता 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 एम को टच करेगा तब रीस्टोरिंग फोर्स कितना होगा। तो, तो चलिए ये JEE Mains का क्वेश्चन है और काफ़ी आसान है, तो इस पर बात शुरू करते हैं। चलिए, तो यहाँ पर ये इतनी इन्फॉर्मेशन दी गई, मैंने इसको ड्रॉ कर दिया। ये एंगल थर्टी डिग्री है, ऑलरेडी गिवन है, है ना। बाकी सब यहाँ ड्रॉ नहीं करूँगा, ऑलरेडी यहाँ दिख रहा है ताकि कोई है ना घास पोछ ना हो। सबसे पहले इसकी रेडियस पता ही है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात है कि ये स्टार्ट कहाँ से हुआ था, एन से स्टार्ट हुआ। अभी कहाँ पे बैठा है, ए पे बैठा हुआ है। ये कहाँ पे जाएगा, एम पे जाएगा। एम पे जाएगा तब इसका रिस्टोरिंग फोर्स बताना है। यानी कोई अगर एस एच एम कर रहा है, ब्लॉक एस एच एम कर रहा है, मान लो कि ये वाला ब्लॉक यहाँ पे है, एस एच एम कर रहा है, तो इसकी दो कंडीशन, दो पोजीशंस होगी, है ना। एक तो मिनिमम ये एक यहाँ कहीं आएगा और एक यहाँ कहीं आएगा, है ना। तो जब ये वापस इसको यहाँ से खींचा जाएगा तो यहाँ गया, फिर यहाँ आया और फिर वापस यहाँ आएगा, तो ये एक टाइम पीरियड कंप्लीट होगा, यस और नो। लेकिन जब ये यहाँ पर आ जाता है, यानी यहाँ पर आने की कंडीशन क्या है, यहाँ पर आने की कंडीशन की रिस्टोरिंग फोर्स मैक्सिमम होगा इस पे। तो यही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि एफ इक्वल टू जो आ जाएगा आपके पास एम ए, यही रिस्टोर करने वाला फोर्स, जिसमें फोर्स और एक्सेलरेशन का डायरेक्शन है ना, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो चीज आ रहा है तो एफ अपान एम, ये फोर्स पर यूनिट मास, ये लिखा है ना यहाँ पे कि restoring force per unit mass when P touches M will be, तो ये निकालना है वास्तव में मुझे, तो एम बाय ए और ये ए, और ए इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है। ये रिलेशन कहाँ से जानते हैं हम, फ्रॉम एस एच एम से जानते हैं, फ्रॉम एस एच एम से जानते हैं। तो ए मुझे निकालना है, ओमेगा स्क्वायर ऐसा ही रहने दो। ए कब, जब मैक्सिमम ए हो, तो यहाँ पे ये वाला मैक्सिमम ए मतलब उसका एक्स उसके एम्पलीट्यूड को टच कर रहा होगा, तो ओमेगा स्क्वायर ए एम्पलीट्यूड को टच कर रहा होगा। तो यहाँ इस, इस जो इन्फॉर्मेशन है उसको यहाँ पे अगर प्लग इन करता हूँ मैं, तो जो मुझसे पूछा गया एम बाय ए, ए की वैल्यू आ जाएगी ओमेगा स्क्वायर ए। अब ओमेगा को अगर रिप्लेस करेंगे तो two pi by T, T nothing but time period, और ये आपके पास आ जाएगा एम्पलीट्यूड ए। इतनी इन्फॉर्मेशन, तो टू पाई जानते हैं, एम्पलीट्यूड और टी अननोन है, उनको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई कि थर्टी डिग्री है ना, थर्टी डिग्री को कंप्लीट करने में इसको पॉइंट वन सेकेंड लगा है ना। तो एक कंप्लीट टाइम पीरियड कितना होगा, इसको मत पूछिए, ये तो एक अलग केस है ना, इसको कंप्लीट करने में टाइम पीरियड कितना लगेगा, है ना, टू पाई लगेगा, है ना, टू पाई इक्वल टू मतलब थ्री सिक्सटी, तो थ्री सिक्सटी यानी यहाँ से अगर वन डिग्री में निकालूं तो कितना आ जाएगा आपके पास, पॉइंट वन बाय थर्टी, और अगर थ्री सिक्सटी में निकालूंगा तो ये कितना हो जाएगा, point one upon thirty into three sixty, तो यहाँ से ये कटेगा ट्वेल्व टाइम्स और नथिंग बट ये वाली वैल्यूज आ जाएगी वन पॉइंट टू आ जाएगी। इसको मल्टीप्लाई करें ट्वेल्व इंटू वन, तो ये आपके पास आया नथिंग बट टाइम पीरियड आ जाएगा। क्या आ जाएगा, टाइम पीरियड। तो ये यहाँ पे हम प्लग इन करेंगे, कहाँ पे, यहाँ पे टाइम पीरियड को प्लग इन करना है। अब एम्पलीट्यूड देखना है, तो एम्पलीट्यूड वास्तव में क्या होता है, एम्पलीट्यूड ये कहा गया है कि रेडियस, रेडियस कितना है थ्री पॉइंट, तो यही मेरा क्या हो गया मैक्सिमम लिमिट, तो यही एम्पलीट्यूड होगा। तो एम्पलीट्यूड को मैं लिखूंगा पॉइंट थ्री सिक्स है ना मीटर। तो ये जो चीज़ इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ प्लग इन करता हूँ। तो चलिए अब इसको, ये जो है ना एफ बाई एम था, इसी को मुझे निकालना था, एफ बाई एम, और ये टू पाई तो ऐसा ही रखा मैंने, अपान में ये वाली वैल्यू वन पॉइंट टू आ गई है, इसका स्क्वायर करना है, है ना, इंटू, इंटू एम्पलीट्यूड कितना निकाला अभी, ये निकाला क्या गिवन ही पॉइंट थ्री सिक्स, बस अब तो कैलकुलेशन है, कुछ है ही नहीं इसमें, है ना। तो ये कितना आ जाएगा, फोर पाई स्क्वायर आ जाएगा, और ये आ जाएगा one point two, one point two, और ये थर्टी सिक्स बाय हंड्रेड कर सकते हैं इसको। अब यहाँ से इसको फाइनली एफ बाई एम अगर कैलकुलेट करते हैं, एफ बाई एम यहाँ से अगर इस सारी चीज़ों को कैलकुलेट करेंगे कितना आएगा, यहाँ से फोर पॉइंट थ्री आ जाएगा, है ना, और ये वाला जो आ रहा है भारतीय छत्तीस पॉइंट थ्री सिक्स आ जाएगा। यहाँ पर देखिए तो ये थर्टी सिक्स अपान में आ गया और भारतीय छत्तीस है ना, और दो अंक बाद दशमलव लगाना है, यानी point three six into hundred, तो नथिंग बट ये क्या दो अंक से जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, है ना, और इसके साथ जो पाई स्क्वायर आ रहा है ये पाई स्क्वायर रहेगा, तो ये हंड्रेड यहाँ लिखा, ये हंड्रेड इससे कटा, थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स कटा, यानी पाई स्क्वायर, और पाई स्क्वायर की वैल्यू एवरीवन नो that कितना होता है, point nine point eight something कुछ होता है, और उतना। और यहाँ देखते हैं कि फोर्स पर यूनिट मास आ रहा है, तो हम न्यूटन पर केजी इसको लिखेंगे, पर केजी यहाँ पर भी इनमें यूनिट में पर केजी आना चाहिए एस पर जो रिक्वायर्ड था, है ना। लेकिन ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन चला जाएगा नाइन पॉइंट एट का, है ना। तो ये क्वेश्चन था, चलिए मिलते हैं।